राशन माफियाओं के घरों में मिला तकरीबन दो लाख पचपन हजार रुपए का कुल एक सौ छियासठ क्विंटल चावल। रुडियाई में शासकीय राशन का भंडारण कर राशन की कालाबाजारी करने वाले पांच राशन माफियाओं के विरुद्ध कार्रवाई करते हुए पीडीएस का कुल एक सौ छियासठ क्विंटल चावल कीमत दो लाख पचपन हजार रुपए का बरामद करने में उल्लेखनीय कामयाबी हासिल की गई है। आपको बता दें कि प्राप्त जानकारी के अनुसार धरनावदा थाना पुलिस को मुखबिर से सूचना प्राप्त हुई थी कि रुठियाई कस्बे में वीरू उर्फ देवेंद्र साहू, सुनील साहू निवासीगण श्याम नगर रुठियाई, रमेश साहू निवासी एनएफएल रोड रुठियाली, राम भरोसा ओझा निवासी काशीनगर रुठियाली एवं संतोष साहू निवासी बैरखेड़ी रुठियाई द्वारा अपने अपने घरों में पीडीएस के राशन का भंडारण कर उसकी कालाबाजारी की जा रही है। इस सूचना के मिलते ही धरनावदा थाना पुलिस द्वारा खाद्य आपूर्ति अधिनियम शिवराज सिंह कुशवाहा के साथ उक्त सभी लोगों के घरों पर दबिश दी गई तो वीरू साहू के घर से पैंसठ कट्टों में बत्तीस दशमलव पचास क्विंटल पीडीएस का चावल, सुनील साहू के घर में पंचानवे कट्टों में सैंतालीस क्विंटल पीडीएस का चावल, रमेश साहू के घर में अस्सी कट्टों में कुल छत्तीस क्विंटल पीडीएस का चावल, रामभरोस ओझा के घर में पचहत्तर किलो में सैंतीस दशमलव पाँच शून्य क्विंटल पीडीएस का चावल एवं संतोष साहू के घर में तैंतीस कट्टों में सोलह दशमलव पाँच शून्य क्विंटल पीडीएस का चावल का भंडारण मिला। इस प्रकार पुलिस द्वारा पांचों राशन माफियाओं के घरों से कुल तीन सौ अड़तालीस कट्टों में एक सौ छियासठ क्विंटल कीमत करीबन दो लाख पचपन हजार रुपए का पीडीएस का चावल बरामद किया गया है। देखते रहिए KNN news. गुना से उमेश राठौड़ की एक खास रिपोर्ट।